Joystick. आप ऑलरेडी इस मॉड्यूल को यूज़ करते हैं वाइल playing video games और यूजिंग remote-controlled cars, मगर आज हम सीखेंगे joystick मॉड्यूल को Arduino के साथ यूज़ करना और joystick की पोजीशन को Arduino पे डिस्प्ले करना। So let's dive in. Arduino के साथ हम ये वाला joystick मॉड्यूल यूज़ करेंगे। इस मॉड्यूल की 5 पिन्स हैं: ग्राउंड, 5 वोल्ट VCC, VRX, VRY और स्विच। VRX और VRY pin से हमारा joystick का एक्स एक्सिस का कोऑर्डिनेट और वाई एक्सिस का कोऑर्डिनेट Arduino को ट्रांसफ़र होता है। हमारी joystick मॉड्यूल की लास्ट पिन स्विच है। joystick को पुश करके हम इसे एज अ स्विच भी यूज़ कर सकते हैं, यानी apart from just receiving values of X coordinate and Y coordinate of joystick, हम इससे एक डिजिटल वैल्यू 0 या 1 भी ले सकते हैं, डिपेंडिंग आपकी joystick पुश डाउन है या अपनी डिफ़ॉल्ट पोजीशन पे है। हमारी joystick की मीन पोजीशन 511, 511 कोऑर्डिनेट से रिप्रेजेंट होती है। अगर मैं अपनी joystick को ऊपर की डायरेक्शन में मूव करूं तो उसके कोऑर्डिनेट्स 511, 0 की तरफ शिफ्ट करते हैं। अगर मैं अपनी joystick को नीचे की तरफ मूव करूं तो उसके कोऑर्डिनेट्स 511, 1023 तक मूव करते हैं। अगर मैं अपनी joystick को लेफ्ट की तरफ मूव करूं तो कोऑर्डिनेट्स 0, 511 की तरफ शिफ्ट करते हैं और राइट की तरफ मूव करने पे कोऑर्डिनेट्स 1023, 511 की तरफ शिफ्ट करते हैं। हम अपने प्रोजेक्ट में joystick को मूव करके उसके करंट कोऑर्डिनेट्स को serial monitor पर डिस्प्ले करेंगे। इम्प्लीमेंटेशन के वक्त सबसे पहले हम कोड डिस्कस करेंगे और फिर हम हार्डवेयर सेटअप की तरफ मूव करेंगे। कोड में सबसे पहले हमने y value और x value के इंटीजर्स डिक्लेयर किए हैं। ये वो वेरिएबल्स हैं जहाँ पे हम अपने VRX और VRY से आने वाली पोजीशंस को स्टोर करेंगे। फिर स्विच के लिए एक वेरिएबल डिक्लेयर किए है। इस ट्यूटोरियल में हम joystick को एज अ स्विच नहीं यूज़ करेंगे। अगर आप joystick को एज अ स्विच यूज़ करना चाहते हैं तो कोड में दिए गए कमेंटेड पार्ट को अनकमेंट करें और अपने स्विच की पिन को Arduino की पिन नंबर 3 से कनेक्ट करें और आप अपने joystick को एज अ स्विच भी यूज़ कर सकते हैं। फिर वॉइड सेटअप में VRX और VRY से कनेक्टेड Arduino की पिन्स को इनपुट मोड में डिक्लेयर करें। रिमेंबर कि आपकी VRX और VRY से आने वाली इनपुट एनालॉग है, तो मेक श्योर आप एनालॉग पिन्स यूज़ करें। नेक्स्ट हम VRX और VRY की वैल्यू रीड करते हैं और उन्हें x value और y value में स्टोर करेंगे। कोड के इस पार्ट में हम अपनी y value और x value को serial monitor पर डिस्प्ले करेंगे। Now let's move on to hardware.
सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर सेटअप के बाद अब हम Demo पे मूव करेंगे। एज you can see, मेरी joystick की रोटेशन के साथ मेरी serial monitor पे वैल्यूज़ चेंज कर रही हैं। आप joystick को और एक्सप्लोर कर सकते हैं, इसे एज अ स्विच यूज़ कर सकते हैं और serial monitor पे या मोटर्स के साथ या डिफरेंट आउटपुट्स के साथ इसका बिहेवियर देख सकते हैं। joystick के बारे में और लर्न करने के लिए और joystick controlled car बनाने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक को ज़रूर फॉलो करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और आपने इससे सीखा हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें। अपने projects और आइडियाज़ भी हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। Team DeepLift signing off.